हेलो दोस्तों, तो आज हम लेकर के आए हैं एक बत्तीस इंच का एलईडी टीवी है और इसमें प्रॉब्लम है backlight ब्लिंकिंग। तो चलिए देखते हैं और दिखाते भी हैं फॉल्ट को और इसे कैसे हम रिपेयर करते हैं ये भी दिखाते हैं। तो वीडियो के अंत तक पूरा बने रहे। ये इसका मदरबोर्ड इधर देखिए, ये लाइन दिए और इसका स्टैंड बाय हम रिलीज करते हैं, ठीक है। देखिए स्टैंड बाय रिलीज हुआ, हम दिखाने का प्रयास करेंगे, ये नहीं दिख पाया। फिर से हम दिखाने का प्रयास करेंगे कि आपको इसमें प्रॉब्लम क्या है, ये आप लोगों को दिखाने का हम प्रयास फिर से करते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पर बैकलाइट है और एक बार और देखिए आके चला गया था। यही प्रॉब्लम है कि एक बार बैकलाइट ऑन होके गायब हो जा रहा है, फिर फिर से दोबारा नहीं आ रहा है। एक बार फिर से हम दिखाने का प्रयास करते हैं, क्योंकि बहुत कम सेकंड के लिए, एकदम सेकंड भर के लिए भी नहीं रुकता है। अभी देखिए अभी फिर से आया था और चला गया। तो इस तरह का फॉल्ट है। आपको अगर यहाँ पर दिखाई नहीं दिया होगा तो यहाँ पर बैकलाइट का जो यहाँ पर दिख दिया हुआ है हॉल, यहाँ से बैकलाइट जलते हुए दिखता है। तो आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा और जैसे भी स्टैंड बाय रिलीज होगा तो यहाँ पर देखिए, तो इस तरह का इसमें प्रॉब्लम है, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम इसे कैसे रिपेयर करेंगे इसको अभी आप समझ जाइएगा। इसमें मैंने चेक किया है, इसमें ना ही बैकलाइट ये सर्किट ख़राब है बैकलाइट सेक्शन में, और ना ही इसका बैकलाइट जो स्ट्रिप है वो ख़राब है, और बैकलाइट इसका सेक्शन भी ख़राब नहीं है। तो इसमें आखिर ख़राबी हो क्या सकता है। यहाँ देखिए, ये आउटपुट फिल्ट्रेशन के लिए एक कैपेसिटर लगा हुआ है और इधर दो है, ये बारह वोल्ट करंट को फिल्टर फिल्टर करने के लिए और ये अठारह वोल्ट को फिल्टर करने के लिए एक कैपेसिटर लगा हुआ है जो कि हमारे बैकलाइट की तरफ जाएगा अठारह वोल्ट। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं आप कि ये डैमेज दिख रहा है हल्का सा, ये कैपेसिटर फूला हुआ सा लग रहा है। तो हम लंबा वीडियो नहीं बनाना चाहते हैं, जो है मुद्दा पर सीधे आते हैं, क्योंकि ज़्यादा लंबा वीडियो बनाए कोई फ़ायदा नहीं है। तो हम इस कैपेसिटर को चेंज करके देखेंगे, क्योंकि ये फिल्ट्रेशन सही से नहीं कर पा रहा होगा फिल्टर।
ख़राब है, इसलिए तो इसे हम चेंज कर देंगे। फूला हुआ है तो ख़राब ही है, तो इसको हम चेंज कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद देखते हैं फिर क्या हमारा टीवी ओके होता है या फिर नहीं होता है। तो मेरे पास इसका जो वैल्यू है पैंतीस वोल्ट है और मेरे पास देखिए इसको मैंने निकाला है और इसका वैल्यू इधर होगा, इसका वैल्यू पैंतीस वोल्ट तीन सौ तीस यू एफ, पैंतीस वोल्ट तीन सौ तीस यू एफ तो ये है, बट मेरे पास मेरे पास देखिए मेरे पास पैंतीस वोल्ट चार सौ सत्तर यू एफ है और वो तीन सौ तीस यू एफ है। कोई बात नहीं, हम लगा देंगे, इसे ही लगा करके देखते हैं, लग जाएगा ये आराम से। उसके बाद देखते हैं टीवी ओके होता है या फिर नहीं होता है, ठीक है। देखिए मैं इसको इधर लगा दिया बोर्ड में और अब टीवी ऑन करके देखते हैं फिर। देखिए इसको हटा देते हैं। चलिए इसमें लाइट आ गया, स्टैंड बाय अब रिलीज करेंगे। देखिए अब कितना ग्लोइंग बैकलाइट हुआ, देखिए अब लग रहा है कि बैकलाइट जल रहा है, ठीक है। पिक्चर भी देख लेते हैं, देखिए नो सिग्नल आ गया। तो इस तरह से हम काम करते हैं। और अगर आपको अच्छा लगा हो मेरा काम तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और और क्या चाहिए आपसे, ठीक है। Thank you.